अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले हम बात करते हैं Army Medical College और CMH मेडिकल कॉलेजेस की मेरिट लिस्ट के मुतालिक, और आपको इस वीडियो में बताएंगे कि कितना एग्रीगेट रिक्वायर्ड होगा आपको। आप लोगों ने अपना एग्रीगेट हमें कमेंट सेक्शन में बताना है और साथ हम आपको बताएंगे फ़ीस स्ट्रक्चर भी। सबसे पहले आपको बताते चलें कि nums PMDC academy ने अल्हम्दुलिल्लाह nums mdcat में अच्छी अचीवमेंट्स के बाद सेवन स्टूडेंट्स जो टॉप लिस्ट में है वो हमारी अकेडमी से बिलोंग करते हैं। अब हम लोगों ने nums 2024 mdcat की ऑनलाइन क्लासेस का आगाज़ की है, जिसको ज्वाइन करने के लिए आप लोग zero three one zero double four six eight six three one पर रब्ता कर सकते हैं। ये nums mdcat online course है जिसमें जो टीचर्स हैं वो रिटायर्ड कैप्टन डॉक्टर्स हैं AMC और CMH कॉलेजेस में। इसमें nums mdcat 2024 का सिलेबस, उसके टेस्ट सेशंस और मॉडल पेपर्स आपको करवाए जाते हैं। तो अभी nums mdcat online classes को ज्वाइन करने के लिए नीचे दिए गए नंबर पे आप लोग रब्ता करें। सबसे पहले हम बात करते हैं Army Medical College की AMC जो कि पब्लिक सेक्टर है, और इसका मेरिट कितना होगा, फ़ी कितनी रिक्वायर्ड होगी। जब आप nums यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर जाते हैं वहाँ पर मेरिट लिस्ट के मुतालिक कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट मौजूद है। हम पहले बात कर लेते हैं कि कितना एग्रीगेट रिक्वायर्ड होता है। एग्रीगेट का जो फार्मूला है वो 50% वेटेज दे रहे हैं nums को और 40% FHE को, 10% मैट्रिक को। अगर हम बात करें Army Medical College की, इस साल कितना मेरिट होगा वो मैं आपको आगे जाके बताता हूँ, लेकिन पिछले साल की अगर हम मेरिट की बात करें तो ये आप एक लिस्ट देख रहे हैं Army Medical College की, जिसमें जो स्टार्टिंग एग्रीगेट था 98 था। ये रिकॉर्डेड हाईएस्ट मेरिट है पूरे पाकिस्तान का। और जो लास्ट ईयर जो क्लोजिंग एग्रीगेट था वो 91.2 परसेंटेज था। लेकिन इस साल क्योंकि nums mdcat का पेपर काफ़ी इजी था और बच्चों के जो नंबर हैं nums mdcat में काफ़ी ज़्यादा बेहतर आए हैं, तो इस साल nums का जो मेरिट है वो 1 से लेके 1.5% तक इंक्रीज़ होगा। इंक्रीज़ होने के बाद जो क्लोजिंग एग्रीगेट होगा AMC Rawalpindi का वो 92.1, 92.5% होगा। ये क्लोजिंग आपको बता रहे हैं। लेकिन अब AMC का जो फीस स्ट्रक्चर है वो बढ़ा दिया है, मतलब अब Army Medical College में एक साल की जो फीस है विदाउट हॉस्टल वो 10 लाख है। और जो CMH कॉलेजेस हैं जो प्राइवेट सेक्टर में आते हैं nums के, उनकी जो फीस है जैसे CMH Lahore, Karachi, Multan वगैरह, इनकी जो फीस है वो 16 to 17 lakh per year without hostel है। हॉस्टल के जो चार्जेस होते हैं तकरीबन 8 टू 9 थाउजेंड होते हैं पर मंथ, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग अंदाज़ा लगा लें फीस स्ट्रक्चर का। लेकिन nums mdcat में हमारी एक स्टूडेंट था माहीन ज़फ़र, जो बहुत बैकवर्ड एरिया एक विलेज से बिलोंग करती थी, लेकिन उन्होंने nums mdcat की तैयारी की और उन्होंने माशाल्लाह 148 नंबर हासिल किए। अब वो जूनियर्स को रिकमेंड कर रही हैं या रिपीटर्स जो रिपीट कर रहे हैं nums mdcat, तो nums mdcat 2024 की ऑनलाइन क्लासेस को ज्वाइन करें, क्योंकि इसमें गेस्ट पेपर करवाते हैं और 2024 का nums mdcat सारा का सारा इन्हीं ऑनलाइन क्लासेस से आएगा। तो अभी zero three one zero double four six eight six three one पर राब्ता करें।
अब हम बात कर लेते हैं CMH कॉलेजेस की। CMH colleges basically private sector में आते हैं। NUMS के अंडर तकरीबन more than thirteen plus private medical colleges हैं। अब हम इनकी ज़रा बात करते हैं। डिटेल्ड में डिस्कशन आपके साथ करूंगा तो आपने बहुत केयरफुली बात सुननी है। CMH कॉलेजेस में हमारे पास बहावलपुर है, इस सब का मैं आपको बताता हूँ, लेकिन सबसे ज़्यादा जो मेरिट होता है वो CMH Lahore, Multan, Bahawalpur जो पंजाब में है, और सबसे जो कम होता है वो किम्स क्वेटा, हाईटेक टेक्सला और किम्स कराची का होता है। स्टार्टिंग जो एग्रीगेट होगा बहावलपुर का सबसे ज़्यादा होता है, 90 होता है, और लाहौर का भी इतना होता है। अगर हम क्वेटा और कराची की बात करें तो इनका जो एग्रीगेट है वो 80 तक भी चला जाता है। 80 तक आप लोग अब सोच रहे होंगे कि कैसे। अब आपको मैं एक लास्ट ईयर्स की कुछ मेरिट लिस्ट दिखाऊंगा जिसमें आपको मैं प्रूफ दिखाऊंगा कि लास्ट ईयर्स किस तरह से एग्रीगेट 80 तक जाता है आखिरी मेरिट लिस्टों में। ये आप देख सकते हैं, ये हाईटेक एक मेडिकल कॉलेज है NUMS का जो टेक्सला में है, उसकी जो क्लोजिंग एग्रीगेट वाली जो लिस्ट है वो अगर मैं अब जूम करता हूं तो जूम करने के बाद आपको आइडिया हो जाएगा कि लास्ट जो बच्चा जिसका एडमिशन हुआ था उसका कितना एग्रीगेट था। तो ये लास्ट में दो स्टूडेंट्स शो हो रहे हैं। अब हम इसको जूम करते हैं और जूम करने के बाद आपको आइडिया हो जाएगा कि इन दो बच्चों का कितना एग्रीगेट है। तो ये BDS में था, BDS का जो क्लोजिंग एग्रीगेट था वो 81 था। तो ठीक है, ये आपको मैंने प्रूफ दी है। अगर आपका PMDC MDCAT आपने रिपीट करना है या फर्स्ट टाइम देना है 2024 में, तो अभी PMDC MDCAT online classes को ज्वाइन करें, जिसमें UHS, ईटा, जिन्ना, BMC, Zulfikar Ali university की ऑनलाइन तैयारी करवाई जाती है। इसमें लेक्चर है, मॉडल पेपर्स है और गेस्ट पेपर है। MDCAT 2023 इसी ऑनलाइन क्लासेस से है तो और अब 2024 की बेहतरीन तैयारी का आगाज़ किया गया है। अभी zero three one zero double four six eight six three one पर रब्ता करें। लेकिन आपको एक बात बताते चलें कि फ़िलहाल मेरिट लिस्टों को रोक दिया गया है क्योंकि सिंध में और KPK में MDCAT दोबारा हो रहा है, तो उनका वेट किया जाएगा और फिर लिस्टें अपलोड होंगी। मजीद क्वेश्चन के लिए नीचे कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें।